Delhi के CM Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद से BJP और आपके बीच छिड़ी जुबानी जंग थमने का नाम नहीं ले रही है। दोनों तरफ से नेता एक दूसरे पर वार पलटवार कर रहे हैं। अब BJP नेता Manoj Tiwari ने एक बार फिर से आप और Arvind Kejriwal पर जुबानी हमला बोला है। Manoj Tiwari ने कहा कि Arvind Kejriwal ने दिल्ली में एक बहुत बड़ा संवैधानिक संकट खड़ा कर दिया है।
Arvind Kejriwal ने दिल्ली में एक बहुत बड़ा संवैधानिक संकट खड़ा कर दिया है। वो अपने कर्मों से जेल गए हैं। उन्होंने शराब घोटाला किया, उसमें उन्होंने रिश्वत ली और वो पकड़े गए और आज वो जेल में है। लेकिन जेल में जब कोई मुख्यमंत्री पद पे रहते हुए जाता है तो इस्तीफा देता है ताकि प्रदेश का काम चलते रहे। लेकिन उनको तो प्रदेश का काम करना ही नहीं है, चाहे प्रदेश के, दिल्ली प्रदेश के स्कूल के बच्चे हों या उनकी, उनके मिड डे मील हों या उनकी किताबें हों, इसकी चिंता थोड़ी Arvind Kejriwal को है। Arvind Kejriwal बच्चों की भलाई के लिए थोड़ी आए थे। Arvind Kejriwal आए थे कि हम थोड़ा सा माहौल बनाएंगे, बड़ी-बड़ी बातें करेंगे और सत्ता हथिया कर फिर हम अपने भ्रष्टाचार में लग जाएंगे। तो आज कोर्ट ने जो टिप्पणी की है, अब कोर्ट की टिप्पणी के बाद तो हमारा कुछ बोलना शेष नहीं बचता है। जब कोर्ट ने कह दिया कि इनका पॉलिटिकल इंटरेस्ट बड़ा है, सामाजिक इंटरेस्ट और राष्ट्रीय इंटरेस्ट जो हमारा कि बच्चों को स्कूल में क्या सुविधा मिलनी चाहिए, दिल्ली के लोगों को कैसे उनको पेंशन मिलना चाहिए, कैसे उनको साफ पानी मिलना चाहिए, ये तो Arvind Kejriwal का ना तो कभी एजेंडा था, न एजेंडा है, न एजेंडा रहेगा। तो वो अपनी जिद में इस दिल्ली का नुकसान कर रहे हैं। मेरा मानना है कि Arvind Kejriwal को संवैधानिक रूप से पनिशमेंट होना चाहिए, दिल्ली को चलाना चाहिए, ऐसा हमारा मानना है। देखिए, आम आदमी पार्टी काम नहीं करती और फिर बहाने करती है, तो बहाना करने के लिए किसी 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 न किसी का सर तो चाहिए। तो कभी प्रधानमंत्री का सर, कभी एलजी का सर, कभी भारतीय जनता पार्टी का सर। अपना कर्म देखो Arvind Kejriwal, आम आदमी पार्टी के जो शीर्ष नेतृत्व है, आज इसी को लेके तो आम आदमी पार्टी के मैक्सिमम जो कार्यकर्ता हैं वो आम आदमी पार्टी से दूर होते जा रहे हैं। इन सबको पहले पता था कि ये लोग कभी भी जनता की भलाई के लिए आए ही नहीं थे। अब बहाना करेंगे, बहानेबाजी में बहुत नंबर वन आता है इनका। मेरा मानना है कि ऐसे लोगों को दिल्ली की जनता देख रही है, कानून भी सजा दे और दिल्ली की जनता भी सजा दे।
एक आखिरी सवाल, कांग्रेस के नेता जयराम रमेश कहना कि सामान और मोदी की जुबान की कोई गारंटी नहीं है।
<laughs> ये इन लोगों का बयान अब ऐसा है नहीं कि उस पर आप कोई प्रत्युत्तर दें। कांग्रेस ने इस देश को हमेशा से लूटने का और बांटने का काम किया। आज देश की जनता ने कांग्रेस को उसकी जगह दिखा दी है। अभी चुनाव हो रहा है देश में और आप देखिएगा कांग्रेस का वो हसर करेगी देश की जनता कि ये लोग इतिहास के पन्नों में दफा हो जाए।
जिस तरह से आप और BJP के बीच यहाँ जुबानी जंग छिड़ी हुई है, उस पर गौर करें तो यह साफ है कि Manoj Tiwari के इस बयान पर जल्द ही आम आदमी पार्टी की तरफ से काउंटर अटैक किया जाएगा। ऐसे में जुबानी जंग के और तेज होने के आसार साफ दिखाई दे रहे हैं। Bureau report, India public Khabar. फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें India Public Khabar के साथ।